नमस्कार दोस्तों, स्वागत है Shomu's Biology के और एक हेल्थ कंसर्न वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दो बहुत ही कॉमन प्रकार की आ, बीमारी के बारे में। एक तो है हाइड्रोसिल, दूसरा है varicocele. अब इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ क्योंकि बहुत से लोगों का ये कहना था कि अब इसमें जो अंतर होता है varicocele और हाइड्रोसिल के अंदर वो समझा दीजिए, क्योंकि मैं भी ये देखता हूँ कि लोग ये सारे जो बीमारियाँ ना इसको एक ही तरह देखते हैं। लोग हाइड्रोसील हाइड्रोसील बोल के भी varicocele को बोलते हैं, मगर एक्चुअली दोनों बीमारी बहुत अलग है और ये दोनों बीमारी में क्या फ़र्क है, क्या अंतर है, इस वीडियो में ये देखेंगे। तो चलिए शुरू करें। फर्स्ट थिंग जो आपको जानना है, ये दोनों बीमारी एक ही जगह का है, जो कि इंग्लिश में स्क्रोटम और टेस्टिकल, और हिंदी में अगर बात करें तो आपके andkosh, उसके अंदर जो टेस्टिकल बोला जाता है उसको अंडा हिसाब से बोला जाता है, अंडा, और उसके बाहर का जो एरिया सब मिलाकर टेस्टिकल मतलब andkosh बोला जाता है। andkosh एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑर्गन होता है फॉर मेल, जो कि involve in the process of male reproduction. तो आपके रिप्रोडक्शन मतलब स्पर्म प्रोडक्शन हो गया, उसका नर्चरिंग हो गया, नरिशमेंट हो गया, सारे प्रोसेस उसके अंदर चलता रहता है। तो इसीलिए बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑर्गन है फॉर रिप्रोडक्शन, ताकि नेक्स्ट जनरेशन बढ़े। तो प्रॉब्लम ये होता है अभी varicocele और हाइड्रोसील में, क्या प्राइ दोनों ही जो बीमारी है, इस दोनों बीमारी में बाहर से अगर आप देखेंगे तो एक ही चीज़ आपको नजर आएगा कि जो andkosh है, वो andkosh का जो साइज है, टेस्टिकल के सराउंडिंग जो स्क्रोटम होता है, साइज है, वो साइज बड़ा होता है। तो बाहर से ही दिखेगा वो थोड़ा बड़ा हो रहा है, साइज में, साइज में बड़ा हो रहा है, वजन बढ़ रहा है, तो आप ऐसा फील करोगे कि नीचे की तरफ ऐसा पुल, एक एक वेट जैसा फील होगा जिनको ये होता है। तो, तो वही बोलता है यार ये चीज़ ये ऐसा हो गया हाइड्रोसील, क्योंकि हाइड्रोसील ज़्यादा यूज़ होता है टर्म, इसलिए लोग हाइड्रोसील हाइड्रोसील बोलते हैं। मगर आज अगर आपको ऐसा कोई प्रॉब्लम है, ये टबू सब्जेक्ट है, लोग बात नहीं करना चाहते खुल के, तो आपके एक चीज़ आपको बता दें कि आपको अगर कोई भी तरह का बीमारी andkosh रिलेटेड है, उसको लेके तुरंत आपको ट्रीटमेंट में जाना चाहिए। अगर देखिए एज कम है, आपकी उम्र कम है, तब चांसेस है कि ये varicocele या हाइड्रोसील है। varicocele होने की चांसेस बहुत ज़्यादा होता है यंग एज में, और अगर आपकी एज बहुत ज़्यादा है तब जाके हाइड्रोसील varicocele में से कुछ एक हो सकता है, या फिर तब तो प्रोस्टेट का ट्यूमर भी हो सकता है, जिसको बिनाइन प्रोस्टेटिक हाइपरप्लासिया बोलते हैं, बीपीएच, या फिर वो धीरे धीरे प्रोस्टेट कैंसर का सिम्टम्स भी आते हैं, तो वो अलग बात है। आज बात कर रहे हैं कि जो टेस्टिकल सराउंडेड जो स्क्रोटम होता है, सो स्क्रोटम जो ओवरऑल स्ट्रक्चर है, वो स्क्रोटम सूजन हो जाना, वो ऐसा बड़ा हो जाना, अब क्यों होता है? फर्स्ट थिंग अगर बात करें आज रिगार्डिंग हाइड्रोसील के बारे में, क्योंकि हाइड्रोसील ज़्यादा फेमस है टर्म। हाइड्रोसील में क्या होता है, जो जो स्क्रोटम है, स्क्रोटम मतलब टेस्टिकल के सराउंडिंग एरिया, वहाँ पे ज़्यादा फ्लूइड आ जाता है, फ्लूइड वहाँ पे स्टोर होने लगता है। तो ऐसा आप अगर टच भी करोगे तो आपको महसूस होगा कि बहुत ज़्यादा फ्लूइड आके वहाँ पर स्टोर हो रहा है, जमा हो रहा है। इसके कारण उसके जगह का जो साइज़ है बढ़ता है और उस हिसाब से वहाँ का जो वहाँ का जो वज़न है वो भी बढ़ता है, आपको ऐसा फील होगा। मगर आप एक चीज लिख लो यहाँ पे, बाय डेफिनेशन हाइड्रोसील में पेन नहीं होता, दर्द नहीं होता, दर्द नहीं होना चाहिए। हाँ, थोड़ा बहुत डिस्कम्फर्ट रहेगा कि वहाँ पर कुछ ऐसा ज़्यादा वजन जैसा फील होना, अगर आप विदाउट अंडरवेयर जाओ तो आप चल फिरने में दिक्कत होना, ये सब होता है, मगर दर्द उतना नहीं होता है। हाइड्रोसील में दर्द उतना नहीं होना चाहिए, ये नेचुरल है। और हाइड्रोसील क्यों होता है? देखो, हाइड्रोसील जनरली इन्फेक्शन के कारण भी वहाँ पे फ्लूइड स्टोर होता है। अगर इन्फेक्शन कारण है तो थोड़ा बहुत दर्द होगा, इन्फेक्शन है तो एंटीबायोटिक से वो ट्रीटमेंट हो जाएगा, ठीक है। या फिर क्या होता है, कभी-कभी वहाँ पे इंजरी, चोट लगने के कारण भी वो हो सकता है। मान लो कि आप, आप एथलेट हो, खेल रहे हो और क्रि-, क्रिकेट खेल रहा था, अचानक से ऐसा ही क्रिकेट का बॉल जो है वहाँ पे आके बॉल लग गया, उसके कारण भी वहाँ पे वो प्रॉब्लम हो सकता है। अपार्ट फ्रॉम दैट, जो मैक्सिमम केसेस में होता है वो है हाइड्रोसिल की कॉज, जो कि आपके जन्म के स्टार्ट साथ साथ स्टार्ट हो जाता है। जन्म के टाइम पे जब एक मतलब माँ के शरीर के अंदर जब बच्चा बड़ा हुआ होता है, एम्ब्रायो जब ग्रो कर रहा होता है, तो उसका बहुत सारा मॉडिफिकेशन होता है। आखिरकार जो मॉडिफिकेशन होके एकदम फुली फ्लेजेड छोटा इंसान जो होता है वो बन के वो बाहर आता है। तो यहाँ पे बात होता है जब ये प्रोसेस कंटिन्यू चलता है, हमारे एब्डोमिनल कैविटी है, मतलब पूरा ये अंदर का जो एरिया वो एब्डोमिनल कैविटी, जिसके अंदर हमारे स्टोमक हो, इंटेस्टाइन हो, सारे, सारे के सारे कुछ फिट है। ये एब्डोमिनल कैविटी का अलग लिंक है और जो रिप्रोडक्टिव सिस्टम का साइड है पुरुषों के लिए वो अलग होता है, मगर इन बीच एक कनेक्शन रहता है। वो कनेक्शन जन्म लेने से कुछ टाइम पहले, मतलब टाइम मतलब not in hours but in days, वो धीरे धीरे बंद हो जाता है। वो कनेक्शन को क्लोज किया जाता है नेचुरली, ताकि एब्डोमिनल कैविटी सेपरेट हो जाए, रिप्रोडक्टिव सिस्टम सेपरेट हो जाए। मगर यहाँ पर क्या होता है, ये अगर एक बर्थ लेने के टाइम डिफेक्ट है जिसके कारण ये सेपरेट नहीं हो पा रहा है, तब जाके क्या हो जाएगा, एब्डोमिनल कैविटी का जो फ्लूइड है वो जाके आपके स्क्रोटम में स्टोर हो जाएगा। इसके कारण जो होगा हाइड्रोसिल होगा। तो हाइड्रोसिल के ये तीन कारण है, एक तो इंजरी, चोट लगना, दूसरा इन्फेक्शन, या तीसरा जन्मगत कारण, मतलब जन्म के साथ साथ ये स्टार्ट नहीं होना चाहिए। अभी बात कर रहे थे सेकंड टाइप जो कि varicocele, जो मैक्सिमम लोगों को, जो लोग बोलते हैं कि एज 15-16 है, 20-22 साल, 30 साल, उस उम्र में जो स्क्रोटम है वो एक ही, एक ही पर सूजन हो रहा है, वहाँ पर, वहाँ पे वैसे स्वेलिंग हो रहा है, ऐसा लग रहा है कि दर्द हो रहा है, वो जो है वो हाइड्रोसील नहीं है। वो अगर ज़्यादा दर्द हो रहा है और वो अचानक से कुछ महीने में स्टार्ट हुआ या फिर कुछ एक दो साल में स्टार्ट हुआ, तो वो चांस है कि वो varicocele है। Varicocele, varico, very, very, varicocele का टाइम का मतलब समझो, varicocele क्यों होता है? Varicocele इसलिए होता है कि वहां पर टेस्टिकल, वहां पे जो ब्लड सप्लाई रहता है, वो ब्लड सप्लाई का जो साइज है, मतलब आर्टरीज जो ब्लड को वहां से ड्रॉ करता है, उस आर्टरी की साइज बड़ा हो जाता है।
जिसके कारण ब्लड फ्लो में वहाँ पे डिफरेंस, और सिर्फ आर्टरी बड़ा ही नहीं होता है, वो ट्विस्ट हो जाता है, एक के साथ एक ऐसा ऐसा ट्विस्टेड हो जाता है, उसके कारण ब्लड ठीक ठाक सप्लाई नहीं होता, उस जगह में क्या होता है, धीरे धीरे सूजन होने लगता है, उसके कारण दर्द होने लगता है। ये चीज़ है varicocele की सिम्टम। तो अगर आपको दर्द बहुत हो रहा है, पेनफुल है और कुछ महीने हो रहा है ये स्टार्ट हो रहा है, और आपका जो उम्र है वो पंद्रह, चौदह, पंद्रह उस टाइम से लेकर तीस थर्टी फाइव ईयर्स तक है, तो चांसेस आर आपका हाई चांस है कि varicocele हुआ है, ना तो हाइड्रोसील। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट होता है ये जानना, ये varicocele या हाइड्रोसील, उस हिसाब से ट्रीटमेंट दिया जाएगा। अब अगर आपको उम्र बहुत ज़्यादा है या फिर कोई फैमिली मेम्बर आप उनको ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है, उम्र बहुत ज़्यादा है, तो उसके साथ साथ प्रोस्टेट कैंसर का भी स्क्रीनिंग करना चाहिए, क्योंकि प्रोस्टेट कैंसर जो बीमारी है बहुत ही उम्र एज में होता है, बहुत ही ज़्यादा एज में होता है, कम एज में जनरली नहीं होता है। तो कम एज की ऐसा नहीं है कि नहीं होता है, जनरली नहीं होता है। तो कम एज में अगर कोई जाए तो जनरली हम देखते हैं कि हाइड्रोसील या varicocele के सर्जरी डायग्नोसिस करते हैं। और अगर ये बात है कि एज बहुत ज़्यादा है तो वहाँ पे प्रोस्टेट को भी चेक करना चाहिए, फिजिकल प्रोस्टेट एग्जामिनेशन होगा और एंटीजेनिक मार्कर टेस्ट करना है, जिसको prostate specific antigen PSA marker बोला जाता है, ब्लड टेस्ट, पीएसए का टेस्ट करना पड़ता है, फिजिकल टेस्ट करना पड़ता है, उसके बाद डिसाइड करना पड़ता है। तो अगर किसी भी तरीके का प्रॉब्लम आपकी प्रोस्टेट के है तो बाहर से नहीं नजर आएगा उस हिसाब से। अगर प्रोस्टेट अगर बड़ा होता है तो बाथरूम ज़्यादा बार आप जाएंगे, ज़्यादा बार आपका जो है यूरिनेशन होगा, वो अलग चीज़ है, अलग सिम्टम। तो अगर कहीं भी तरह का उस जगह में स्क्रोटम अगर स्वेल है, सूजन होता है, ज़्यादा बड़ा हो रहा है साइज में, दर्द हो रहा है या फिर डिस्कम्फर्ट हो रहा है, तो आप तुरंत जाइए, जांच करें, या तो हाइड्रोसील है या तो varicocele है। और अगर उम्र ज़्यादा है तो प्रोस्टेट कैंसर को भी आपको चेक करना पड़ेगा। ये सारी चीज़ को करने के बाद डायग्नोसिस होगा, उसके बाद आपका प्रॉपर ट्रीटमेंट प्रोवाइड किया जाएगा। तो ये वीडियो आज इसीलिए बना कि डिफरेंस क्या है हाइड्रोसील और varicocele में। आशा करते हैं आपको डिफरेंस क्लियर आ गया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, शेयर करना, ताकि लोगों को आम शब्द में सारी चीज़ों के बारे में पता चल सके। Thank you, bye.